नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में IndusInd Bank का premium legend credit card के बारे में बात होगी। ऑनलाइन शॉपिंग और घूमने की चाहत रखने वालों के साथ साथ ये कार्ड कैश पॉइंट के मामलों में भी सही है। इसी तरह से इस कार्ड के कुछ फीचर और बेनिफिट्स, फी एंड चार्जेस और एलिजिबिलिटी के बारे में बात होगी। जैसे इस कार्ड का सबसे पहला एलिजिबिलिटी होता है क्रेडिट स्कोर को लेकर। क्या आपका क्रेडिट स्कोर सही है? अगर सही है तब तो आप पहले पड़ाव को पार कर जाएंगे, लेकिन खराब होने के बावजूद इस कार्ड को कैसे बनवा सकते हैं इस वीडियो में हम लोग जानेंगे, क्योंकि इस वीडियो में हम इस कार्ड को अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस देखेंगे ताकि आपका कार्ड फॉर्म डिक्लीन ना हो और ये कार्ड आप सबों को आसानी से मिल सके। So stay tuned till the end of the video for full detail and also subscribe this channel. IndusInd bank credit card के मामलों में अच्छे अच्छे क्रेडिट कार्ड को बनाने के लिए और कस्टमर को अच्छी सर्विस प्रोवाइड करने के लिए जाना जाता है। जैसे इस कार्ड को देख लें तो कलर के साथ साथ चिप की सिक्योरिटी और एनएफसी मिल जाता है, जहां 5000 तक का कॉन्टेक्टलेस ट्रांजैक्शन बड़े ही आराम से आप कर सकते हैं। इस कार्ड का सबसे पहला बेनिफिट है इंश्योरेंस को लेकर। IndusInd Bank अपने कार्ड होल्डर को ध्यान में रखते हुए उनके यात्रा के दौरान होने वाली क्षति का इंश्योरेंस कवर करता है। जैसे यात्रा के दौरान अगर आपका टिकट कहीं गुम हो जाता है तो उस दौरान IndusInd Bank 25,000 तक का कवर अप करता है। उसी यात्रा के दौरान अगर आपका पासपोर्ट कहीं गुम हो जाता है तो वहां जो इंश्योरेंस कवर होगा वो 1 लाख तक हो सकता है। इसके अलावा अगर आपका बैगेज कहीं गुम हो जाता है या टाइम से डिले हो जाता है तो उस दौरान जो आपका इंश्योरेंस होगा वो 25,000 से लेकर 50,000 तक हो सकता है। इसके अलावा कार्ड होल्डर की व्हीकल यात्रा के दौरान रोड पर हुए किसी भी परेशानी में IndusInd Bank मदद पहुंचाता है। जैसे अगर आपका चाबी कहीं गुम हो गया हो, आपका टायर खराब हो गया हो, गाड़ी की फ्यूल खत्म हो गई हो, बैटरी खत्म हो गया हो या उस गाड़ी को कहीं टोइंग करवा के ले जाना है, उस दौरान IndusInd Bank आपकी बहुत सहायता करता है। बशर्ते आपको करना क्या होगा कि इस बैंक के कस्टमर केयर नंबर पे आपको कॉल करना होगा, तब ये सर्विस आपके पास प्रोवाइड कर दिया जाएगा। इसी के साथ सेकेंड फीचर है डाइनिंग डील्स को लेकर। जब आप इस कार्ड को ज्वाइन करते हैं उसी के साथ साथ EazyDiner प्राइम मेंबरशिप भी एक्टिवेट हो जाता है, जिससे इस बैंक के कुछ लिस्टेड जगहों पे खर्च करने पे 50% का डिस्काउंट के हकदार आप हो सकते हैं। तीसरा बेनिफिट है गोल्फ प्लेयर के लिए, क्योंकि ज्यादातर लाइफ के शौकीन लोग ही IndusInd Bank से जुड़ते हैं, तो इसीलिए महीने में एक बार दिल्ली, मुंबई, पुणे, चेन्नई, हैदराबाद इन सभी 7 जगहों पर महीने में एक बार आप फ्री ऑफ कॉस्ट गोल्फ खेल सकते हैं। वहीं इसका चौथा बेनिफिट है movie ticket को लेकर। जिस तरह से बताए गए सभी खर्च को आप इस कार्ड से करेंगे तभी आपको बेनिफिट मिलेगा। उसी तरह से BookMyShow से जब आप इस कार्ड के माध्यम से टिकट खरीदते हैं तो वहां एक टिकट के साथ दूसरा टिकट फ्री मिलता है, लेकिन उसका भी एक लिमिटेशन है कि महीने में 3 बार, वो भी 200 रुपए के लिमिटेशन के साथ। इसी तरह से इंश्योरेंस के बेनिफिट से यह कार्ड भरा हुआ है, जिसे बताना जरूरी भी नहीं है। लेकिन इसका नेक्स्ट बेनिफिट है reward पॉइंट को लेकर। जब सप्ताह में 6 दिन इस कार्ड से खर्च करते हैं तो प्रत्येक 100 रुपये खर्च करने पर एक reward पॉइंट मिलता है। वहीं सप्ताह में छुट्टी वाले दिन जब इस कार्ड से खर्च करते हैं तो प्रत्येक 100 रुपये खर्च करने पर 2 reward पॉइंट मिलता है और इसके reward पॉइंट का कीमत प्रत्येक 1 रुपये एक reward point के बराबर होता है। इसके अलावा कार्ड होल्डर अगर एक साल में ऑल ओवर छह लाख रुपए स्पेंड कर देता है तो वहां पे चार हजार का reward point बोनस के तौर पर आपको मिलता है, जिसे रिडीम करना बहुत ही आसान होता है। और तो और इस कार्ड से भी एक परसेंट का फ्यूल surcharge वेव ऑफ कर दिया जाएगा। अब बात करते हैं फी एंड चार्जेस की। तो यह कार्ड लाइफ टाइम फ्री है। जब इस कार्ड को एक बार ज्वाइनिंग फी देकर उठा लिया जाए तो फिर एनुअली फी से हम लोगों को राहत मिल जाता है। इस कार्ड का कीमत दस हजार रुपये प्लस जीएसटी है। हालांकि ये अमाउंट आपको बड़ा लग रहा होगा, लेकिन इतने बड़े-बड़े और इतने महंगे बेनिफिट के सामने ये अमाउंट कुछ भी नहीं। लेकिन अगर आपको ये अमाउंट महंगा लग रहा है और इस कार्ड को अप्लाई नहीं करना है तो कोई बात नहीं। इस वीडियो के प्रोसेस में यानी कार्ड को अप्लाई करते वक्त दो तीन प्रोसेस के बाद इस कार्ड के अलावा कई और कार्ड का ऑप्शन आएगा जो IndusInd Bank का क्रेडिट कार्ड होगा, आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम इस कार्ड को अप्लाई करने के प्रोसेस को देखते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि एटलीस्ट आपका सिविल स्कोर 720 प्लस होना चाहिए। अगर आपका सिविल स्कोर 750 या 800 प्लस है तब तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आप 720 के प्लस सिविल स्कोर से खुश नहीं हैं तो अपना दूसरा बिल थोड़ा सा टाइम पर पे करें और कुछ दिनों का वेट करें, सिविल स्कोर अच्छा हो जाए फिर इस कार्ड को अप्लाई करें। अब जब आपने मन बना ही लिया है इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करने का, तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में IndusInd Bank के सभी क्रेडिट कार्ड का लिंक दिया हुआ है, वहां जाकर उस लिंक को क्लिक करेंगे तो एक बार में ही फॉर्म फिलअप से लेकर वीडियो केवाईसी तक का सफर आप पूरा कर लेंगे। लिंक को क्लिक करने के बाद आप डायरेक्ट IndusInd Bank के क्रेडिट कार्ड वाले फॉर्म सेक्शन में आ जाएंगे, जहां लिखा हुआ है लेट गेट स्टार्टेड। वहीं सबसे पहले कॉलम में आपको अपना पैन नंबर फिल करना है, दूसरे कॉलम में नाम फिल करना होगा, तीसरे कॉलम में ईमेल आईडी फिल करना होगा और चौथे कॉलम में आपका करंट पिन कोड फिल करना है। ध्यान रहे दोस्तों, ये बैंक आपके एरिया में अवेलेबल रहेगा तभी ये सर्विस आपको प्रोवाइड हो पाएगा। उसके बाद टर्म्स एंड कंडीशन को टिक करना है और गेट वेरीफाइड मोबाइल नंबर पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, इसी तरह से पूरे प्रोसेस में तीन बार आपके मोबाइल नंबर पे वेरिफिकेशन कोड आएगा। वहीं इस पहले वेरिफिकेशन कोड को यहाँ फिल करना है और नेक्स्ट पे क्लिक करना है, जहां आपके एलिजिबल होने का आपसे सबूत मांगा जाएगा। जैसे फर्स्ट कॉलम में as per PAN card first वाला नाम, फिर दो तीन कॉलम छोड़कर जेंडर सेलेक्ट करना है। फिर जैसे जैसे आप नीचे आते जाएंगे, date of birth, employment type, जैसे अगर आप सैलरीड हैं तो सैलरीड, स्टूडेंट है तो स्टूडेंट, सेल्फ एम्प्लॉयड है तो सेल्फ एम्प्लॉयड को क्लिक करना है। फिर उसके बाद अगर आपका इनकम बीस हज़ार से नीचे है तब ये कार्ड आपको मिल पाना मुश्किल है, लेकिन बीस हज़ार से प्लस या पचास हज़ार से प्लस आपका इनकम है तब मे भी ये कार्ड आपको जरूर मिलेगा। उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस में आपका आधार नंबर या आधार का वर्चुअल आईडी भी डालकर यहाँ मोबाइल नंबर को वेरीफाई करना होगा। ध्यान रहे ये आपका मोबाइल नंबर आधार से लिंक होना चाहिए और इसे ओटीपी को डालकर नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आधार से आपका एड्रेस मैच कराया जाएगा। फिर एक दो कॉलम को फिल कर देना है। फिल करने के बाद नेक्स्ट को क्लिक कर देना है।
उसके बाद आपकी वर्किंग डिटेल्स ली जाएगी, जैसे आपका कंपनी का नाम, डेजिग्नेशन नेम, इन सभी का डिटेल्स लिया जाएगा। ये सारे डिटेल्स को अच्छे से फिल कर देना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। वहीं IndusInd bank के कई क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन आपके सामने आएगा, जितने क्रेडिट कार्ड के लिए आप एलिजिबल हो पाएंगे उसमें से किसी एक कार्ड को सेलेक्ट कर लेना है। मेरे ख्याल से ऑरा एज या legend credit card आपके लिए बेनिफिशियल साबित होगा। फिर नेक्स्ट स्टेप में आपके क्रेडिट कार्ड के ऊपर जो आपका नाम रहेगा उसे फर्स्ट कॉलम में फिल करना है, सेकेंड कॉलम में मैरिटल स्टेटस फिल करना है, थर्ड कॉलम में मदर माइडेन नेम फिल करना है और लास्टली आपको फादर नेम फिल करना होगा और कर देना है नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद जो जो ट्रांजेक्शन आप चालू करवाना चाहेंगे उसे टिक करना है और गेट ओटीपी पे क्लिक करना है। For security purpose last time आपसे मोबाइल नंबर वेरीफाई कराया जाएगा और आप वहां रिडायरेक्ट हो जाएंगे जहां होता है वीडियो केवाईसी। उसे वीडियो केवाईसी के दौरान आपकी डॉक्यूमेंट की भी वेरिफिकेशन कर दी जाएगी। ध्यान रहे दोस्तों, ये सारा डिटेल सही भरा होना चाहिए वरना आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। फिर कुछ दिनों के बाद कार्ड का स्टेटस आपको बता दिया जाएगा और उसके कुछ दिनों के बाद ये कार्ड आपके एड्रेस पर पहुंचा दिया जाएगा। तो ये था दोस्तों IndusInd bank credit card का अप्लाइंग प्रोसेस। अगर अभी भी आपके मन में कोई सवाल हो तो हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं। तमाम डिटेल्स को मद्देनजर रखते ये वीडियो आपको उपयोगी लगे तो इसे लाइक जरूर करें और अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।